सब्सक्राइब कीजिए हमारे GK series with Amit channel को और बेल आइकन को दबाइए सबसे पहले लेटेस्ट टॉप GK वीडियोस देखने के लिए।
हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत है आपका अपने channel GK series with Amit में। मैं आपके लिए फाइव gk question लेकर आया हूँ विथ एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ, Hindi and English both language में। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। प्लीज़ आप वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। चलिए तो पहला क्वेश्चन क्या देखते हैं, लोकसभा के अध्यक्ष को कौन चुनता है? Who chooses the speaker of Lok Sabha? Option number A राष्ट्रपति, president. Option number B Lok Sabha के सदस्य, member of Lok Sabha. Option number C Lok Sabha के निर्वाचित सदस्य, electoral member of Lok Sabha. Option number D संसद के सदस्य, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट। इसमें हर क्वेश्चन में आपको पाँच सेकंड का टाइम दूंगा। अगर आप पाँच सेकंड में वीडियो का आंसर नहीं दे सकते हैं तो आप वीडियो को पॉज कर सकते हैं, लेकिन फ्रेंड्स आपको आंसर कमेंट करके ज़रूर बताना है। आप प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ऑप्शन नंबर ए राष्ट्रपति। चलिए फ्रेंड्स, लोकसभा में जो अध्यक्ष को चुनता है वो होता है राष्ट्रपति। चलिए इससे रिलेटेड कुछ फैक्ट को देख लेते हैं। भारतीय जनता पार्टी के ओम बिरला वर्तमान समय में लोकसभा के अध्यक्ष है, जो सत्तरवीं लोकसभा की अध्यक्षता करते हैं। सेवनटीन्थ नंबर के लोकसभा के अध्यक्ष है फ्रेंड्स ओम बिरला। अभी प्रेजेंट टाइम में जो लोकसभा के अध्यक्ष कौन है वो ओम बिरला है, याद रखिएगा। जिसका टाइम पीरियड है 19 जून 2019 से मई 2024 तक। Om Birla of the Bharatiya Janata Party is currently the speaker of Lok Sabha who presides over the seventeenth Lok Sabha 19 June 2019 to May 2024 तक है। और उसका नाम जो है अभी स्पीकर जो है लोकसभा के वो है ओम बिरला, याद रखिएगा फ्रेंड्स ओम बिरला जो सेवनटीन्थ नंबर के है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर टू, सार्वजनिक क्षेत्र के किस बैंक ने सबसे पहले क्रेडिट कार्ड पेश किया? Which public sector bank introduce the first credit card? Option number A Bharatiya State Bank, State Bank of India. Option number B ICICI Bank, option number C Allahabad Bank, option number D Punjab National Bank. Option number A Bharatiya State Bank. चलिए यहाँ से बनने वाले रिलेटेड फैक्ट कुछ देख लेते हैं। एसबीआई भारत का सबसे बड़ा सार्वजनिक बैंक है। भारतीय स्टेट बैंक का पुराना नाम इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया था, जो 30 अप्रैल 1955 को इंपीरियल बैंक का नाम बदलकर भारतीय स्टेट बैंक कर दिया गया था। भारत में एसबीआई बैंक का सबसे अधिक शाखाएं हैं, मतलब ब्रांचेस बोले फ्रेंड्स तो एसबीआई का सबसे ज़्यादा है इंडिया में।
SBI is India's largest public bank. The old name of State Bank of India was Imperial Bank of India. On April 30, 1955, the name of Imperial Bank was changed to State Bank of India. SBI Bank has largest number of branches in India. Option में इलाहाबाद बैंक भी दिया था, तो इलाहाबाद से रिलेटेड कुछ फैक्ट देख लेते हैं। देश के सबसे पुराने इलाहाबाद बैंक की स्थापना 24 अप्रैल 1865 को संगम नगरी इलाहाबाद में हुई थी। The oldest Allahabad Bank in the country was established on 24 April 1865 in Sangam Nagar, Allahabad. Next question देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री, भारत की प्रथम महिला मुख्यमंत्री कौन थी? Who was the first women chief minister of India? Option number A Amrita Pritam, option number B Indira Gandhi, option number C Sarojini Naidu, option number D Shrimati Sucheta Kripalani. यहाँ पर सुचेता होगा friends, Sucheta. Option number D Sucheta Kripalani. चलिए यहाँ से बनने वाले कुछ रिलेटेड फैक्ट देख लेते हैं। सुचेता कृपलानी भारत की प्रथम महिला मुख्यमंत्री थी। उन्होंने 2 अक्टूबर उन्नीस को उत्तर प्रदेश की पहली महिला मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली थी। Sucheta Kripalani was the first women chief minister of India. She was sworn in as first women chief minister of Uttar Pradesh on second October 1963। Indira Gandhi ji option में थे, तो इंदिरा गांधी से देख लेते हैं क्या एक्स्ट्रा फैक्ट बनने वाले हैं। श्रीमती इंदिरा गांधी भारत की प्रथम और अब तक की एकमात्र महिला प्रधानमंत्री रही है। श्रीमती इंदिरा गांधी तीन बार भारत गणराज्य की प्रधानमंत्री रही है। भारत रत्न से सम्मानित प्रथम महिला भी इंदिरा गांधी है। भारत रत्न से सम्मानित, याद रखिएगा फ्रेंड्स, जो भारत रत्न है उससे सम्मानित पहली जो महिला है वो इंदिरा गांधी ही है। Miss Indira Gandhi has been the first and the only female prime minister of India till now. Miss Indira Gandhi has been the prime minister of the Republic of India three times. Indira Gandhi is also the first women to awarded to Bharat Ratna. याद रखिएगा फ्रेंड्स, भारत रत्न। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर, संसार का सबसे बड़ा महाद्वीप है। The world's largest continent is. Option number A Uttar America, option number B दक्षिण America, option number C Asia, option number D Africa. North America, South America, Asia and Africa. Option number C Asia. चलिए इससे रिलेटेड कुछ फैक्ट देख लेते हैं फ्रेंड। एशिया या जम्बूद्वीप आकार और जनसंख्या दोनों ही दृष्टि में विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप है, जो उत्तरी गोलार्ध में स्थित है। एशिया और the Jambudvipa is the world's largest continent in terms of both size and population, which is located in the northern hemisphere, यानी कि उत्तरी गोलार्ध। उत्तरी गोलार्ध कहाँ पर है फ्रेंड्स, वो चलिए मैप में देख लेते हैं।
फ्रेंड्स ये वर्ल्ड का मैप है, यहाँ से जो एक स्ट्रेट लाइन जाता है ये अक्षांश कहलाता है और ऊपर से जो एक हॉरिजॉन्टल लाइन आता है ये देशांतर कहलाता है। और वर्ल्ड मैप में फ्रेंड्स ये जो है ईस्ट में है, ये वेस्ट है, ये नॉर्थ है और ये साउथ है। देख लीजिए फ्रेंड्स, तो ये नॉर्थ और ईस्ट, उत्तरी गोलार्ध, मतलब ये जो एशिया जो है फ्रेंड्स ये नॉर्थ है, नॉर्थ साइड में फ्रेंड्स, मतलब ये उत्तरी गोलार्ध में है। तो चलिए महाद्वीपों को हम लोग बड़ा से छोटा में देख लेते हैं। तो पहले नंबर पे आता है एशिया महाद्वीप, दूसरे पे आता है अफ्रीका महाद्वीप, तीसरे पे आता है उत्तरी अमेरिका, चौथे पे आता है दक्षिणी अमेरिका, पाँचवें पे आता है अंटार्कटिका, सिक्स में आता है यूरोप और सेवन में Australia. Asia, Africa, North America, South America, Antarctica, Europe and Australia. Asia जो है सबसे बड़ा है और ऑस्ट्रेलिया जो है सबसे छोटा कंटिनेंट है। मैप में देखें तो यहाँ पर जो है एशिया है, यहाँ पर अफ्रीका है, यहाँ पर उत्तर अमेरिका है, यहाँ दक्षिण अमेरिका है, यहाँ अंटार्कटिका है, यहाँ यूरोप है और यहाँ ऑस्ट्रेलिया है। चलिए फ्रेंड्स मैप में हम लोग देख लिया है, अब अगले क्वेश्चन देखते हैं क्या है। Question number five and last question friends इस वीडियो का, वेदों की संख्या कितनी है? What is the number of Vedas? Option number A दो यानी कि two, option number B three यानी कि तीन, ऑप्शन नंबर सी चार यानी कि फोर, ऑप्शन नंबर डी पाँच यानी कि फाइव। ऑप्शन नंबर सी चार। वेदों की संख्या जो है फ्रेंड्स वो फोर है। चलिए उस वो कौन कौन से है उसका नाम देख लेते हैं। तो फ्रेंड्स उसका नाम है ऋग्वेद, सामवेद, अथर्ववेद, यजुर्वेद। ऋग्वेदा, सामवेदा, अथर्ववेदा एंड यजुर्वेदा। फ्रेंड्स नाम याद रखिएगा, चार वेदों के नाम है। चलिए फ्रेंड्स आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच सके। वीडियो को एंड तक देखने के लिए फ्रेंड्स धन्यवाद।